श्रीनाजी गुरुजी गॉलक खादेश, माँ भगवती गॉलक खादेश, राची वाले भहरब बाबा गॉलक खादेश, आप सभी को आदेश आदेश अगोर तंतर रहस पर हमने जितनी भी यक्षिनियों का वर्णन उद्धमारेश्वर तंतर में था, उसको शुरुवाती दिनों में दे दिया कुछ और यक्षिनिया हैं, जो अलग तंतर शास्त्रों में वर्णित हैं, उन्ही में से एक यक्षिनी है, चंद्रगिरा यक्षिनी मुलग भुत रुप से जो पुराने युग थे, उसमें साधकों का मुख्य जो कार्य था, वो था साधना करना। वो शेक्डों साल तक साधना करते थे, कई साधकएसे हैं , जो कई युगों साधना करते थे, और जब वो साधना से निवरित होते थे तो उनको धन के आवशक्ता होती थे तो देवताओं ने उनके इस धन के लिए कुछ यक्षिनी को जिम्यदारी दी और वो विधान जो महादेव और गौरा का जो अलग-अलग तंत्रशास्त्र के विशय में जो ग्रंत है उसमें वर्णित है उसमें चंथ्व गिर्णा यक्षिनी के बारे में यह बोला जाता है कि जो सादक पूर्वकाल में इनकी साधना करते थे सिद्ध हो जाने कर यह यक्षिनी उनको हर रोज एक हजार सोने की महरे देते थे तो खेर सोने की महरे जो हैं वो आज के दिन में तो आप नहीं पह सकते हैं लेकिन यह है कि जिस भी साधक ने वरतमान कालखंड में भी इनकी साधना की है उनके हिसाब से उनके पास धन आरजन बहुत हुआ और वैसे एक साधक से यह साधना मुझे मिली है, ठीक है, इस साधना को करने के लिए सबसे पहला जो आवेशक वस्तु बोल लीजिए, या जो व्यवस्ता है, वो यह है, कि आपको एक निर्जन स्थान पर जाना होगा, ऐसा स्थान जहां पर कोई आता जाता नहीं हो, ठीक है, आपको जो सामगरी वहां लेके जाना है, वो है गुलाब का इत्र, चमेली का तेल, रक्त चंदन, ठीक है, फल, लाल आसन, खुद के लिए लाल वस्त्र, थोड़ी सी रोली, ठीक है, लाल फूल, लाल फूल की संख्या छे रहेगी, पांच आपको पूजा में चड़ाना है, और एक जो है, वो, जब आप जाप करेंगे, तो आपके बाएकान पर रहेगा, ठीक है, सबसे पहले एक ऐसे स्थान का चुनाव कर लें, और उसको साफ करें, साफ करने के बाद, वहां पर, पूर्व की तरफ मुख करके बैठेंगे, ठीक है, पस्चिव नहीं बैठ सकते है पस्चिव में लक्षमी की साधना होती है, जो उत्तर है वहां पर, महादेव की साधना होती है संध्या के बाद, और जो दक्षिन है उसकी साधना, दक्षिन मुख करके, जो भी ऐसे सट कर्म होते हैं, जो अहितकारी हों, उनको करना चाहिए, ठीक है, तो आप अपना आसन बिछा लेंगे, सामने एक triangle बनाएंगे, triangle कैसे बनाएंगे, तो जो रोली लाय है, उसमें थोड़ा सा चमेली का तेल मिलाएंगे, उससे एक बड़ा सा triangle बनाएंगे, जिसमें आप दो line लिख सकें, लिखना क्या है? नामह, ठीक है? नामह, पहला line है, बीच में फिर लिखेंगे, चंद्रागिरा, चंद्रागिरा, और सबसे नीचा तीसरा जो line है, उसमें लिखेंगे नमह, बाकी की पुजा इसी पर होगी, तो एक घी का दिया जलाएंगे, उसमें थोड़ा सा चमेली का तेल भी मिलाएंगे, और उसको जहाँ पर चंद्रागिरा नमह लिखा है, उस नमह के उपर ढग देंगे, रख देंगे उसको, ठीक है? खुद जो है, शुद्ध हो करके, यह संध्या काल के बाद शुरू करना है, और रात्री से लेकर के, जब तक, जाप पूरा ना हो, तब तक बैठना है, देक सीधा आपको आशिरवाद प्राप्त हो जाए, तब आप सोने में खेलेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इतना जरूर होगा, कि अगर सीधा आपको आशिरवाद ना भी मिला, सिर्फ एक नजर भी भगवतिक आप पर पढ़ गया, तो आप समझ लिजी कि जीवन भर आपको धन की कमी नहीं होने जरी है, तो इसका जो नियम है, जो थोड़ा कठोर है, क्या कठोर है? कि आपने सारी वेवस्ता कर ली एक तो निर्जन स्थान होना चाहिए, जहाँ कोई आए नहीं, गलती से भी ना आए, ऐसा कोई स्थान हो, अब ऐसा नहीं कि एक फ्लैट ले लिया उसको बंद कर लिया ऐसा नहीं निर्जनस्थान मतली मतलब निर्जनस्तान हो जहां पर 만षय जाता ही नहीं जंगल हो सकता है या वह बहुत पुराना खंडर हो सकता है को जड़ा हूआ बास तरीके पूरब की तरब मुख करके अपने पूजा का विवस्ता करेंगे वहाँ अपना लाल आसन बिछाएंगे सामने एक बड़ा सा ट्रैंगल बना करके जो मंत्र बोला उसको लिखेंगे ठीक है उसके बाद उस पर एक दीपक डालेंगे ये सारे कारेकलापों से पहले खुद को श चढ़ा देंगे इतना चढ़ाने के बाद जो है जो भी आपके पास और समगरी है पंच पूजा की जैसे गुलाब का इत्र है तो वह खोल करके उस पर डाल देंगे ठीक है दूसरा जो भी फल है उसको उस ट्रैंगल के चारों तरफ सजा देंगे जो धूप है उसको वहाँ अंगली से और अंगुठे का प्रियोग करके उस यंद्र के उपर उसको छीट देंगे ठीक और जब आप खुद को तयार करेंगे तो हमेशा याद रखे का कि जो लाल फूल आपको छटा मंगा गया है उसको आपको अपने बाय कान के उपर रखना है बिना ऐसा कि आप होना नहीं है पुरा जब करते रहना है एक लाग जब करके ही आप उठेंगे जो भी आपको कार्यक लाप्क करना है उस परिदी में ही करना है उसके बाहर आप नहीं जासकते वह आपके नजर से नहीं हट सकता यह जो स्थान ہے मंत्र क्या है मंत्र तीन byर, ढोलोंगा ध्यान स जातिलुम हुलु हुलु चंद्रागिरी स्वाह। इसको आपको लगबग 24 घंटे से थोड़ा जादा लगेगा जाप करने के लिए और जाप करने के बाद हवन कुंड तयार करना हवन समीधा जो रहेगी वो आम की लकड़ी की रहेगी और उसमें पंचामरित से दशान से नहीं दसाजार हवन करना है तो पंचामरित में क्या क् दस हजार की संक्या में आप जो है इसका दशान सावन कर देंगे इतना करने से कहा जाता है कि चंद्रागीरा यक्छिनी अत्यंत प्रसंद हो जाती है और जो सादक है उसको कभी भी पैसे की कमी नहीं होनी देती है आज के लिए इतना ही राची वाले भाबाब आप को इस सा अगर आप करने जा रहे है और जो नहीं भी कर रहे है उन पर राची वाले अनन्त अशिरवाद बरसा है ऐसे उन से मेरी प्राथना है आप सभी को आदेश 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 आलाख आदेश आपसक जादेश